दोस्तों नमस्कार, कर्नल अजय C E O Ajayastromoneyguru first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूं। आज बारह मई सन दो हज़ार तेईस फ्राइडे। आज हम चर्चा करेंगे क्यूमिन सीड के ऊपर यानी जीरे के ऊपर। दोस्तों जीरे पर या आपको याद होगा हमने साल एक साल पहले आपको सबसे पहले कहा था कि जीरे में शानदार तेजी दर्ज होगी और उसके बाद छः महीने पहले आपको रिमाइंडर दिया, फिर तीन महीने पहले रिमाइंडर दिया और उसके बाद जीरे के अंदर ज़बरदस्त तेजी दर्ज हुई। न केवल जीरा अपितु मखाना, बादाम, धनिया, लाल मिर्च, काली मिर्च, इलायची, इन सभी पर हमारा विशेष विश्लेषण सत्य साबित होते देखे गए हैं। दोस्तों स्पाइसेस के अंदर यानी मसालों पर देश का पहला चैनल जो हर खबर आप तक सबसे पहले पहुंचाता है। दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जानिए पूरी रिपोर्ट जीरे पर विस्तार से। दोस्तों भारत के अतिरिक्त चीन, सीरिया, टर्की, अफगानिस्तान में जीरे का उत्पादन होता है। सीरिया, टर्की और अफगानिस्तान और जीरे की की फसल अब बिल्कुल आ, आने के में हो चुकी है और जून में इसकी स्थिति बिल्कुल क्लियर हो जाएगी और जुलाई में इसका प्रेशर भी आने को बन सकता है। जहाँ तक चीन से खबर निकल के आ रही है कि चीन में जीरे की जो फसल डबल होने की उम्मीद थी चालीस से पचास हज़ार टन, अब उसमें गिरावट हो सकती है। और कुछ सूत्र तो यह भी बता रहे हैं कि जीरे की फसल इस बार चाइना जो पैंतालीस हज़ार टन की सोच रहा था वो अब बीस से पच्चीस हज़ार टन ही रहेगी। गौरतलब है पिछले साल जीरे की फसल चाइना में अट्ठारह अट्ठारह हज़ार टन हुई थी, यानी अट्ठारह हज़ार से बीस से बाईस हज़ार टन से ज़्यादा चीन की फसल नहीं आने की उम्मीद है। और यही वजह है कि चीन ने ज़बरदस्त खरीदी चालू कर दी है। चीन में चालीस से पैंतालीस हज़ार टन का जो अनुमान था क्योंकि जीरे की बुआई डबल हुई थी, लेकिन खड़ी फसल के अंतिम चरण में भारी बरसात और कुछ बर्फबारी से जीरे की फसल को चीन में काफ़ी नुकसान हुआ है और अब ये ये बीस से अठारह से बीस हज़ार टन तक आने की उम्मीद है। और यही वजह है कि पिछले दस दिनों में चीन ने भारत से लगभग चार सौ कंटेनर जीरे की खरीदारी की और अभी खरीदारी चालू होने से आगामी समय में दस सौ से दो सौ कंटेनर और खरीद सकता है, ऐसी धारणा बनी हुई है। चीन ने इससे पहले सितंबर अक्टूबर में भारत से जीरे की भारी खरीदारी की थी और और यही वजह थी सितंबर अक्टूबर के अंदर जीरे के भाव आसमान छूने लगे थे। सितंबर अक्टूबर में के, के बाद चीन ने जीरे की खरीदी बहुत स्लो कर दी थी, लेकिन अब चीन लगातार खरीद कर रहा है। भारत में लगभग पचपन से साठ लाख बोरी जीरे का फसल का अनुमान व्यक्त किया था, लेकिन जीरे की आवक शुरू होने के बाद ये काफ़ी कम हो गई है। गौरतलब है कि कि जीरे की फसल के लास्ट मिनट टाइम पर बारिश से कुछ जीरे का की फसल को नुकसान भी हुआ है और गौरतलब है कि भारतीय जीरे का लगभग साठ प्रतिशत से अधिक फसल मार्केट में आ चुकी है।
जीरे का प्रमुख उत्पादन गुजरात व राजस्थान में होता है और जहां तक गुजरात का सवाल है वहां पर पच्चीस से तीस परसेंट परसेंट फसल ही बाजार में अभी आना बाकी है। सत्तर प्रतिशत से लगभग गुजरात में जीरे की फसल बाजार में आ चुकी है। खबर निकल के आ रही है गुजरात में अब शक्तिशाली किसान और मजबूत स्टॉकिस्टों के पास ही जीरे का स्टॉक है। किसानों के पास पड़े हुए जीरे के स्टॉक में से पंद्रह से बीस दिन में काफ़ी स्टॉक बाजार में आ चुका है, क्योंकि मार्च के अंत में जीरे का भाव प्रति मन पचपन सौ से छप्पन सौ रुपये था, जिसका मंडी में गुरुवार को प्रति मन अट्ठासी सौ से नौ हज़ार रुपये और बेस्ट क्वालिटी का भाव नौ हज़ार एक सौ रुपये तक प्रति मन पहुंच गया था। पिछले डेढ़ महीने में जीरे और में किसान और व्यापारी को स्टॉकिस्टों को प्रति मन पैंतीस सौ यानी ये ज़बरदस्त प्रति मन पैंतीस सौ रुपये की बड़ी कमाई हुई है। सीरिया, टर्की और अफगानिस्तान, चीन की जीरे की फसल की पूरी स्थिति जून जुलाई में स्पष्ट हो जाएगी। गौरतलब है इस बार जीरे के फंडामेंटल और निर्यात के भारी व्यापार को देखते हुए भाव काफ़ी आकर्षक हो गए हैं। राजस्थान में तीस से पैंतीस लाख बोरी और गुजरात में लगभग बीस लाख बोरी की फसल का जो अनुमान मार्च महीने में व्यक्त हुआ था, उसके अनुसार फसल की आवक मार्च में बेमौसमी बरसात के कारण जीरे की क्वालिटी पर असर हुआ था और एक से डेढ़ लाख बोरी फसल के अनुमान से कम बताई जा रही है और क्वालिटी को भी भारी नुकसान के समाचार थे। फिलहाल राजस्थान में दैनिक आठ से दस हजार बोरी जीरे की आवक हो रही है और राजस्थान में मुख्य रूप से जीरे की आवक नागौर, फलोदी, जोधपुर, मेड़ता में होती है। राजस्थान में लगभग पचहत्तर प्रतिशत फसल मार्केट में आने का अनुमान है और मोर और लेस सत्तर प्रतिशत गुजरात में भी यही स्थिति है। फिलहाल राजस्थान में जीरे का भाव मंडी में प्रति किलो तीन सौ अस्सी से चार सौ सैंतालीस रुपये के बीच है क्वालिटी अनुसार, और अच्छी क्वालिटी का जीरा की मांग लगातार बढ़ी हुई है और अच्छी क्वालिटी का भाव राजस्थान में प्रति किलो पाँच सौ पाँच रुपये के आसपास चल रहा है। जीरे का भाव सीजन से सीजन के आरंभ से ही लगातार बढ़ने से डोमेस्टिक मार्केट में डिमांड बढ़ रही है और डोमेस्टिक मार्केट में जब भाव घटा था या स्थिर रहता है तब डिमांड नहीं होती, लेकिन जब भी भाव चढ़ता रहता है इस समय डोमेस्टिक मार्केट में डिमांड रहती है, क्योंकि रिटेलर रिटेलर्स को भी जीरे के भाव बढ़ने पर डिमांड बढ़ती नजर आती है। जीरे का निर्यात चालू वर्ष में रिकॉर्ड तोड़ होना बिल्कुल स्पष्ट दिखाई दे रहा है, क्योंकि विश्व में जीरे की सप्लाई भारत के अलावा और कोई नहीं कर सकता है और फिलहाल चीन की डिमांड बढ़ रही है। गौरतलब है जीरे का इतना बड़ा और ऊंचा भाव पहले कभी नहीं दिखाई दिया। किसान और व्यापारी जीरा बेच रहे हैं, इससे भी सत्तर से पचहत्तर प्रतिशत जीरा मार्केट में आने जाने के बाद अब जीरे में रियल कमी का समय शुरू हुआ है और रियल कमी आगामी दिनों में बढ़ने की समाचार बन सकती है और इससे जीरे के अंदर आगामी कुछ समय तक मजबूती जारी रहने की संभावना बनती है। दोस्तों, अधिक जानकारी और विशेष रिपोर्ट के लिए संपर्क करें।